यहां पर हमें rate of disappearance, rate of disappearance, rate of disappearance, rate of appearance की बात हुरिया, तो सक्से पहले rate क्या होता है, तो rate of reaction अगर हम बात करें, तो rate of reaction क्या होती है, change in concentration, upon में change in time, यह हमारे rate of reaction होती है, तो जनरली अगर हम reaction की बात करें, अगर हमारे पास पर reaction है, reactant n r is the m, इस तरीके से हमारे कोई reaction एक्षेप कर रहे है, तो reactant के लिए अगर हम rate of reaction लिए तो rate क्या आजाएगी, माइनस में आएगा, 1y n आएगा, dr over dt आएगा, माइनस में 1y n dr over dt क्यों आएगा, क्योंकि यह जो dr है, हमारे क्या करेंगा, time दिसाथ हमारी concentration, dx n की decrease हो रही होगी, जिस रहे से यहां पर minus की quantity आएगी, तो minus minus positive, तो rate of reaction always क्याती है, positive आती है, यह हमारा 1y n, and multiply minus dr over dt, यह always क्या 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 आती है, rate of disappearance of reaction, यह क्या होगी हमारी rate of disappearance of reaction, इसी तरीके से अगर product की बात करें, product में देखें हम लोग, तो product में क्या है, कि rate of reaction क्या आजाएगी, यहांसे, 1y m, यह n क्या हमारा, यह n जो हमारा sociometric coefficient है, तो always अगर हम इसको multiply नहीं कर रहे होते, denominator में इस तरीके से नहीं लिखे रहे होते, 1y n नहीं कर रहे होते, यह क्या होती, rate of disappearance of reaction होती, अब क्या होगा, यह overall rate of reaction होगा, यहां पर हमारी अगर प्रोड़क्शन होगा, यहां से अगर हम अपनी reaction देखें, तो reaction क्या है, हमारी a plus b gives that 2c plus b, यहां से अगर हम rate of reaction देखें, तो हमारी क्या जाएगी, minus में आएगा ca over cc, यह जाएगा यहां से हमारी rate of reaction होगा, सब्सक्राइब देखैने शिकाय थे करेंट आपके जिए पेरेंस अफ डी यहां पर हमारे देखें वा में यह का है यह क्या रेट दिसपेरेंस ऑफ दिननट अभी घिबलकुल करेक्ट के श्रीले के पुलकुल गलत ऑपी व्हां पर नहीं है पर कैश्च फीर फेकिन हमारा कहाँ है चाहिए इस आप मल्टिप्लाइब यह हमारा बिल्कुल क्या है रिएंगा लेकर गारेट नियुक्त फिस्टीर हमारा है तो हमारे यहां से और जाएगा, option C will be the correct answer. I hope you understand it very well. Thank you.